फ्रेंड्स अभी तक हम लोग देख चुके हैं डायरेक्ट शियर टेस्ट है ना? लास्ट वीडियो में हमने डायरेक्ट शियर टेस्ट देखा था, आज हम लोग देखने वाले हैं triaxial टेस्ट, ठीक है? तो इससे पहले मैं आप लोगों को डायरेक्ट शियर टेस्ट के कुछ ड्रॉबैक्स हैं वो बता दूँ। देखो, डायरेक्ट शियर टेस्ट का एक ड्रॉबैक, बहुत मेजर ड्रॉबैक ये है कि इसमें फेलियर प्लेन प्री डिटरमाइंड होता है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि जैसे आप सॉइल के ऊपर भाई लोड लगा रहे हो, है ना, लोड लगा रहे हो, आपको नहीं पता सॉइल ऐसे फेल होगी, ऐसे फेल होगी, ऐसे फेल होगी या ऐसे फेल होगी, है ना, है ना। Theta is equals to forty five plus five by two पे फेल होती है, ठीक है, forty five plus five by two पे फेल होती है। तो आपको एग्जैक्टली ये नहीं पता कि थीटा होना कितने वाला है, ये डिपेंड कर रहा है यहाँ पे फाइव कितना है कितना नहीं है, है ना। तो इस तरीके से सॉइल किस एंगल पे फेल हो रही है वो हमें पहले से नहीं पता होता है, पर यहाँ पे डायरेक्ट शियर टेस्ट में आपने भाई पहले से ही बता दिया कि भाई लोड तो तुम कैसे भी लगाओ फेल तो ऐसे ही होगी, ठीक है, फेल तो ऐसे ही होगी। तो यहाँ पे आप फेलियर प्लेन पहले से बता रहे हो, ये एक बहुत बड़ा डिसएडवांटेज है, ठीक है। There are many few other disadvantages but this is the major disadvantage. तो ये मैंने आप लोगों को बताना बहुत ज़रूरी था, ठीक है। तो चलो अब आगे बढ़ते हैं, है ना, triaxial टेस्ट की तरफ। देखो भाई हमारा ये triaxial टेस्ट हमें परफॉर्म करना है, तो this is just the introduction, क्योंकि triaxial टेस्ट के इंट्रोडक्शन को ही लोग समझते हैं कि उनको पूरा ट्राई एक्सियल आ गया है ना। ट्राई एक्सियल का एक एक टेस्ट जो है भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको सेपरेटली एक एक टेस्ट को समझना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। तो पहले मैं आपको बता दूं कि triaxial टेस्ट करते कैसे हैं और कौन-कौन से टेस्ट होते हैं triaxial टेस्ट में, ठीक है। मतलब अलग-अलग नाम होते हैं, ठीक है, है ना, C U, C D, U U, ऐसे अलग-अलग नाम है, ठीक है, ये यहाँ लिखे हुए हैं, पर इनका मतलब, इनका सिग्निफिकेंस समझो पहले। तो इससे पहले, है ना, टेस्ट के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं आपको मशीन के बारे में दिखा बताता हूँ कि ट्राई एक्सियल एपरेटस में होता कैसा क्या सीन है। देखो कुछ इस तरीके की हमारी ये, है ना, मशीनरी होती है, ठीक है। तो ये आपको दिख रही होगी भाई बहुत क्लियरली, है ना। इसमें देखो आप कहीं से सॉइल सैंपल लेके आते हो भाई, आपने मिट्टी लेके आई कहीं से, ठीक है। अभी सैंपल को क्या करते हो आप, प्रिपेयर करते हो, एक प्रॉपर शेप एंड साइज़ का बनाते हो, मतलब यहाँ से इसको कटिंग कर दोगे, यहाँ से इसकी कटिंग कर दोगे, एक बढ़िया सा सैंपल आपको देखने मिलेगा दोस्तों, है ना। कुछ ऐसा सैंपल आप बनाते हो सिलेंड्रिकल, ठीक है। सिलेंड्रिकल सैंपल बना के आप ये सैंपल को इस एपरेटस के अंदर यहाँ पे ऐसे प्लेस कर देते हो, ठीक है, है ना। इसको यहाँ पे आप अंदर ऐसे प्लेस कर देते हो, ठीक। ये इस स्पेसिमेन के आसपास आप एक मेम्ब्रेन लगा देते हो, ठीक है, मेम्ब्रेन लगा देते हो। ये जिस भी कंडीशन में आपका इस, आपका सैंपल था उसके आसपास आप एक मेम्ब्रेन लगा देते हो। मेम्ब्रेन क्यों लगाते हो? क्योंकि देखो आप जब ये सैंपल यहाँ पे रखते हो ना, तो इसके बाहर से आप चारों तरफ से पानी भर देते हो, ठीक है। तो ये बाहर का पानी जो है ये इसके अंदर ना घुसे, मतलब, है ना, इसके है ना, इस मेम्ब्रेन को क्रॉस करके ना जाए, ठीक है, इसलिए आप यहाँ पे क्या लग, लगाते हो, मेम्ब्रेन लगा देते हो, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से आप सैंपल प्रिपेयर करते हो भाई। अब ये टेस्ट परफॉर्म कैसे करते हैं और क्या रिजल्ट आते हैं और क्या नोट डाउन करते हैं और क्या एनालिसिस हम लोग निकालते हैं, ठीक है। तो उसके बारे में मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ यहाँ पे, देखना ध्यान से सुनना। देखो, सॉइल जब आपकी नेचुरल स्टेट में होती है, कहीं पे, कहीं पे भी होती है, जैसे मान लो ये आपका ग्राउंड लेवल है, तो इसके कुछ नीचे आपने यहाँ पे एक सॉइल का एक सैंपल मान लिया, तो इस सॉइल के ऊपर चारों तरफ से ये देखो, इसके आसपास भी सॉइल होती है, नीचे भी कुछ हो रहा होता है, ऊपर भी सॉइल होती है, तो इसके आसपास चारों तरफ कुछ लोड लग रहा होता है, ठीक है, कुछ लोड इसके चारों तरफ लग रहा होता है पहले से, ठीक। और फिर बाद में आप क्या करते हो, बाद में आप इसके ऊपर यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर बनाते हो, ठीक है, कुछ स्ट्रक्चर बनाते हो। तो सपोज़ आपने ये स्ट्रक्चर इसके ऊपर बना दिया, तो भाई पहले तो ये सॉइल के आसपास के आसपास की चीज़ें इसके ऊपर इफेक्ट डाल रही थी, ठीक है, मतलब कुछ कन्फाइनिंग प्रेशर इसके ऊपर लग रहा था, है ना, ठीक है, कुछ कन्फाइनिंग प्रेशर इसके ऊपर लग रहा था। उसके बाद भाई आपने स्ट्रक्चर बनाया, है ना, एक सेकंड गड़बड़ हो गई, हाँ, उसके बाद आपने जब स्ट्रक्चर बनाया तो इस पर आ गया ये स्ट्रक्चर का लोड, इस स्ट्रक्चर का लोड आ गया, ये देखो ये स्ट्रक्चर का, ये स्ट्रक्चर का लोड आ गया भाई। तो ये स्ट्रक्चर का लोड एडिशनली आ रहा है, ये वर्टिकल स्ट्रेस इस पर आ रहा है स्ट्रक्चर की वजह से, और आसपास के एटमॉस्फेयर की वजह से इस पर कुछ लोड लग रहा है। अब आप भाई सॉइल सैंपल को लेते हो, ठीक है, सॉइल सैंपल लेते हो आप, और ये सॉइल सैंपल आप अपनी लैब में ले जा लेते हो, ठीक है ना, कुछ, कुछ पर्टिकुलर डेप्थ से आपने, कुछ पर्टिकुलर डेप्थ से आपने ये सैंपल निकाल लिया, ये सैंपल आप लेके चले गए अपने लैब में और उसके ऊपर टेस्ट करने लगे, इसके ऊपर टेस्ट करने लगे, ठीक, इसके ऊपर आप टेस्ट करने लगे, आप लोड लगाने लगे और ये सॉइल हो गई फेल, ठीक है, ये सॉइल हो गई फेल। तो भाई आपने कौन सा स्ट्रेस लगाया, आपने इस पर वर्टिकल स्ट्रेस लगाया, किसका स्ट्रेस लगाया, ये जो स्ट्रक्चर आ रहा था ये इसका, इसके मतलब इसको रिलेट करते हुए आपने स्ट्रेस इस पर लगाया। पर जब ये सॉइल यहाँ पे थी, इसके आसपास जो इफेक्ट हो रहा था स्ट्रेस का, इसके आसपास के पार्टिकल्स की वजह से इसके ऊपर जो स्ट्रेस आ रहा था, वो स्ट्रेस आपने क्या यहाँ पे लगाया, नहीं लगाया, है ना। तो ये तो ये मेजर स्ट्रेस मान लेते हैं हम लोग स्ट्रक्चर का स्ट्रेस जो सिग्मा वन से डिनोट करते हैं, और ये आसपास के की वजह से जो स्ट्रेस ये जो लग रहा था, ये जो स्ट्रेस इफेक्ट कर रहा था ये सॉइल पे आपके, इसको हम लोग सिग्मा थ्री मान लेते हैं माइनर। तो सिग्मा वन तो आप लगा रहे हो पर सिग्मा थ्री आप नहीं लगा पा रहे हो। तो इस सिग्मा थ्री को लगाने के लिए हमने क्या यहाँ पे, है ना, जो ये जो टेस्ट डेवलप किया गया है ना, ये टेस्ट बहुत अच्छा एक हमारे मतलब ब्रेक थ्रू रहा, ठीक है, एक ब्रेक थ्रू रहा कि हमें आसपास भी स्ट्रेस लगा सकते हैं। वो कैसे, ये पूरे स्पेसिमेन को आप पानी से भर देते हो, पानी से भर देते हो और आप पानी का स्ट्रेस लगाते हो जो कि सॉइल के चारों तरफ इक्वली एक्ट करता है, क्योंकि पानी कैसा होता है, हाइड्रोस्टैटिक प्रेशर लगा रहा होता है, ठीक है, है ना। तो वो हमने क्या किया, हमने जो कंडीशन यहाँ पे फील्ड में थी, फील्ड में जो चारों तरफ से स्ट्रेस लग रहा था सॉइल पे, है ना, उसकी नेचुरल कंडीशन में, वो हमने यहाँ पे क्रिएट कर दिया। किसके थ्रू, यहाँ पे चारों तरफ पानी भर के, और पानी से जो स्ट्रेस हमने लगाया वो हो गया हमारा सिग्मा थ्री, और वो हमारा जो फील्ड की कंडीशन को, है ना, उसने यहाँ पे क्रिएट कर दिया, ठीक। तो कुछ ऐसा ऊपर ऊपर आपके बात समझ में आई होगी, ठीक है। अब आ जाते हैं हमारे टेस्ट पे ही, है ना, टेस्ट पे आ जाते हैं। तो देखो ये सॉइल सैंपल आप लेते हो, इसके चारों तरफ आप कन्फाइनिंग प्रेशर लगाते हो, ठीक है, कन्फाइनिंग स्ट्रेस लगाते हो, किसकी हेल्प से भाई, पानी की हेल्प से, पानी की हेल्प से आप लगाते हो सिग्मा थ्री। ये सिग्मा थ्री जो है ये, ये इसको हम लोग स्टेज वन बोल देते हैं, कन्फाइनिंग प्रेशर लगाते हैं, पानी वाला प्रेशर, आसपास जो पानी प्रेजेंट था उससे जो स्ट्रेस हम लोग लगा रहे थे वो है सिग्मा थ्री। अब उसके बाद जब आप वर्टिकल स्ट्रेस लगाते हो, ठीक है, जो हमारे स्ट्रक्चर के लोड को मतलब रिलेट कर रहा है एक तरीके से, है ना, तो ये जो आप लगाते हो ये होता है sigma one, sorry sigma D, इसको जो ऊपर से आप एडिशनल लगाते हो ये होता है सिग्मा डी। तो पहले आप लगा रहे थे सिग्मा थ्री, अब आपने लगाया सिग्मा डी, ठीक है। तो कुछ इस तरीके से हम ये टेस्ट परफॉर्म करते हैं, ठीक है। आई होगी आप लोग के बात समझ में। तो देखो इसमें आपको मैं बता दूं, ठीक, तो आप ये जो सिग्मा थ्री लगा रहे थे चारों तरफ से लगा रहे थे, चारों तरफ ये सिग्मा थ्री, इधर भी सिग्मा थ्री, नीचे से भी भाई आपके सिग्मा थ्री, है ना, ऊपर से भी आपने लगाया सिग्मा थ्री, सिग्मा थ्री और सिग्मा थ्री, ठीक है। अब आपने वर्टिकली लगाया भाई सिग्मा डी, ये लगाया आपने, चलो ये लगाया आपने सिग्मा डी, नीचे से भी आपको ये रिएक्शन मिलेगी सिग्मा डी, ठीक। तो माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस क्या हो गया आपका, हो गया सिग्मा थ्री, और मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस क्या हो गया, देखो ऊपर से कॉम्बिनेशन लग रहा है सिग्मा थ्री और सिग्मा डी का, नीचे भी सिग्मा थ्री और सिग्मा डी, तो सिग्मा थ्री हो गया आपका माइनर प्रिंसिपल स्ट्रेस, ठीक। और सिग्मा वन क्या हो जाएगा, सिग्मा वन हो जाएगा भाई sigma three plus sigma D, ठीक है। ये क्या हो गया आपका major principal stress, sigma three plus sigma D, ठीक है। तो ये हो गया आपका मेजर प्रिंसिपल स्ट्रेस, जो क्या हो गया आपका सिग्मा वन, और सिग्मा वन किसके बराबर हो जाएगा, sigma three plus sigma D के। चलिए इतना ऊपर ऊपर आपके बात समझ में आई।
अब मैं आप लोगों को बताता हूँ कि भाई कितने टाइप के टेस्ट परफॉर्म करते हैं, ठीक है, इस ट्राइएक्सियल मशीन में, है ना। तो देखो अब ये आप वर्टिकल स्ट्रेस लगाते हो यहाँ से सिग्मा डी, अभी मैंने आपको बता दिया, ठीक है। जब आप वर्टिकल स्ट्रेस लगाते हो तो ये सॉइल क्या होती है, सॉइल कुछ ऐसी है आपकी इस पोजीशन में, है ना, कुछ ऐसी है आपकी सॉइल। तो ये सॉइल क्या होती है, ये फेल होती है, ऐसी कुछ फेल हो जाती है, ठीक है। इसमें कुछ डिस्प्लेसमेंट आ रहा होता है वर्टिकल, ठीक है, वर्टिकल डिस्प्लेसमेंट आ रहा होता है। जैसे आपकी सॉइल मान लो सिलेंड्रिकल थी और फेल होके कुछ ऐसी हो गई है ना, मतलब ये क्या होंगे, ये खसक जाएगी ना, फेलियर ऐसे ऐसे हो जाएगी, नीचे खसकेगी। तो ये वर्टिकल जो डिस्प्लेसमेंट है इसको मेज़र करने के लिए ये वाला डायल गेज यूज़ होता है, ठीक। बात आई आपके समझ में, ठीक है भाई। हम वाटर का जो प्रेशर लगा रहे होते हैं उस प्रेशर को यू को मेजर करने के लिए, मतलब जो हम सिग्मा थ्री लगा रहे होते हैं ना, है ना, उसको मेजर करने के लिए ये वाला आपका डायल गेज यूज़ होता है। ये सिग्मा थ्री आपका मेज़र करता है, है ना, क्योंकि सिग्मा थ्री हम किसके फॉर्म में लगा रहे होते हैं, ये जो चारों तरफ पानी भरा है इसी के थ्रू तो लगा रहे होते हैं ना, ठीक है भाई। अब ये वाला डायल गेज किस काम का, यही डिसाइड कर रहा है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो वॉल्व है ये डिसाइड कर रहा है आपके कितने टाइप के टेस्ट होंगे, तो इसको बहुत ध्यान से सुनना। देखो दो फेज़ बताई मैंने आपको, दो फेज़ बताई, एक होती है कौन सी, जब आप सिग्मा थ्री लगा रहे होते हो, एक होती है जब आप सिग्मा डी लगा रहे होते हो, ठीक है। सिग्मा थ्री यानी पानी से लगा रहे होते हो, सिग्मा डी यानी जो वर्टिकल स्ट्रेस आप लगा रहे होते हो। तो ये सिग्मा थ्री वाली स्टेज को हम लोग क्या बोलते हैं, कन्फाइनिंग स्टेज, और सिग्मा डी वाली को बोलते हैं डेवियाट्रिक स्ट्रेस वाली स्टेज, ठीक है, है ना। तो भाई जब हम सिग्मा थ्री लगा रहे हैं और सिग्मा डी लगा रहे हैं, है ना, उस टाइम पे यहाँ पे आपको ये जो वॉल्व दिख रहा है ना, इसको बोलते हैं ड्रेनेज वॉल्व। ये है हमारा ड्रेनेज वॉल्व। तो ये ड्रेनेज वॉल्व क्लोज रखेंगे, ओपन करेंगे, कब ओपन करेंगे कब क्लोज करेंगे, इसके बेस पे सारे के सारे, है ना, टेस्ट के नाम डिटरमाइन होते हैं भाई, है ना। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि कैसे सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो ये वाला, ये वाला जो गेज है ये वाटर के प्रेशर को मेज़र करने के लिए यूज़ होता है, और ये जो वॉल्व है ये डिटरमाइन करता है कि भाई आपका टेस्ट का नाम क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पे you measure होता है आपका, पोर वाटर प्रेशर मेज़र होता है, ठीक है। अगर कोई पोर वाटर प्रेशर नहीं है तो यू आपका ज़ीरो रहेगा, ये ऐसी रीडिंग देगा जैसा ये गेज है अभी ज़ीरो पे सेट है, ठीक है। अगर आपका पॉजिटिव पोर वाटर प्रेशर होगा तो ये ऐसे की जगह ऐसे हो जाएगा, ऐसी रीडिंग देगा। अगर आपका negative pore water pressure generate होगा होगा तो ये कुछ ऐसे हो जाएगा, नेगेटिव रीडिंग देगा, ठीक है, है ना। तो चलो मैं आपको बताता हूँ कि टेस्ट के नाम कैसे डिटरमाइन होते हैं।
ये देखो। सो, अब हम लोग देख रहे हैं कि भाई ये जो नाम है टेस्ट के, है ना, इसमें बेसिकली एक ही triaxial टेस्ट जो हम जो बोलते हैं, इसमें बेसिकली हम तो तीन टेस्ट कंडक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो इनके नाम कैसे डिटरमाइन होते हैं मैं आप लोगों को वो बताने वाला हूँ। तो, तो हमारे पास दो फेज़ होती हैं, एक कन्फाइनिंग स्टेज होती है और एक शियरिंग स्टेज होती है। अब इन दोनों स्टेजेस में हम ड्रेनेज अलाउ कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, एक में कर रहे हैं, एक में नहीं कर रहे हैं, उस हिसाब से हमारा, है ना, टेस्ट का नाम डिसाइड होता है कि कौन सा टेस्ट हमने परफॉर्म किया, ठीक है। तो मैं आपको एक टेबल के फॉर्म में समझाता हूँ, टेबल के थ्रू समझाता हूँ कि दो स्टेजेस होंगी, एक हमारी सिग्मा थ्री वाली स्टेज होगी और एक हमारी डेविएट्रिक स्ट्रेस लगाने वाली स्टेज होगी, यानी सिग्मा डी, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं कन्फाइनिंग, सिग्मा थ्री वाली कन्फाइनिंग स्टेज, और दूसरी होगी हमारी शियरिंग स्टेज सिग्मा डी वाली, ठीक है। तो मान लो हमने सिग्मा थ्री लगा रहा, लगाया, सिग्मा थ्री जब हम लगा रहे थे उससे पहले हमने ड्रेनेज वॉल ओपन कर दिया, यहाँ पे ये वॉल ओपन था भाई, ठीक है। तो ड्रेनेज वॉल ओपन था, अब आप सिग्मा थ्री लगा रहे हो तो ये सॉइल से कनेक्ट है, ये ड्रेनेज वॉल भी यहाँ पे है ना, सैंपल से। तो इसमें क्या होगा भाई, पोर वाटर प्रेशर जनरेट होगा, पर ड्रेनेज वॉल आपका खुला हुआ है तो सारा पानी यहाँ से निकल जाएगा और finally pore water pressure dissipate होकर ज़ीरो हो जाएगा, ठीक है। तो सिग्मा थ्री वाली स्टेज में आपने क्या किया, ड्रेनेज वॉल ओपन था तो आपका क्या हो गया, कंसोलिडेशन हो गया, है ना। इन दोनों स्टेज में हम लोग ये देखते हैं, सिग्मा थ्री वाली स्टेज में देखते हैं कंसोलिडेशन हुआ कि नहीं हुआ, और सिग्मा डी वाली स्टेज में देखते हैं कि ड्रेनेज हुआ कि नहीं हुआ, ठीक है, उस हिसाब से। तो सिग्मा थ्री वाली स्टेज में क्या हुआ, कंसोलिडेशन हो गया, तो हमने नाम दे दिया भाई, हमने नाम दे दिया सी, ठीक है, सी हमने यहाँ पे नाम दे दिया, इसको थोड़ा सा ऐसे बना लेते हैं सही से, ठीक। तो कंसोलिडेशन हो गया, हमने सी लिख दिया, ठीक है। अभी भी हमने क्या ड्रेनेज वॉल ओपन रखा है, यहाँ से ड्रेनेज वॉल ओपन रखा है। अब हम लगा रहे हैं सिग्मा डी। शियरिंग स्टेज में ड्रेनेज वॉल ओपन है तो शियरिंग स्टेज में हम लोग जो मतलब सिग्मा डी वाली स्टेज में देखते हैं हम लोग ड्रेनेज हुआ कि नहीं हुआ। तो ड्रेनेज वॉल ओपन है तो यहाँ से पानी निकल जाएगा, यू पहले तो जनरेट होगा पर ये फाइनली डिसिपेट होकर ज़ीरो हो जाएगा, क्योंकि हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे, हम लोग ड्रेनेज होने दे रहे हैं। तो इसमें हम लोग देख रहे हैं ड्रेनेज हो गया, तो भाई ड्रेनेज हो गया तो उसको डी से नाम दे दिया, ठीक। तो ये हमारे एक टेस्ट का यहाँ पे नाम डिसाइड हो गया भाई, ये देखो ये सी और ये डी, ये एक नाम डिसाइड हो गया, इसको बोलते हैं हम C D test, consolidated drained test, ठीक है, कंसोलिडेटेड ड्रेन्ड टेस्ट, ठीक है। सिग्मा थ्री में आपने वॉल ओपन रखा था तो कंसोलिडेशन हो गया, और डेविएट्रिक स्ट्रेस वाली स्टेज में आपने वॉल ओपन रखा था तो ड्रेनेज हो गया, तो टेस्ट का नाम हो गया कंसोलिडेटेड ड्रेन्ड टेस्ट। अब बात करते हैं भाई अब फिर से आप टेस्ट परफॉर्म कर रहे थे, आपका मन हो रहा था टेस्ट पे टेस्ट करने का, आप किए जा रहे हो, ठीक है, आप किए जा रहे हो, पर अभी आपने क्या किया, अभी आपने जब सिग्मा थ्री लगा रहे थे, इससे पहले आपने वॉल्व क्या रखा, ओपन रखा, अभी भी ओपन रखा, पोर वाटर प्रेशर आपका कुछ जनरेट हुआ है ना, पर ड्रेनेज वॉल ओपन होने के कारण आपका पोर वाटर प्रेशर क्या हो गया भाई, ज़ीरो हो गया, ठीक है। फाइनली यहाँ से पानी पूरा निकल गया, ठीक, पानी निकल गया। तो आपने कंसोलिडेशन होने दिया फर्स्ट स्टेज में, तो आपने नाम दे दिया फिर से सी, ठीक। अब आप लगा रहे थे भाई शियरिंग स्टेज में आपने डेविएट्रिक स्ट्रेस लगाया यहाँ पे, पर ये लगाने से पहले आपने भाई वॉल को क्लोज कर दिया, क्या कर दिया, क्लोज कर दिया भाई वॉल को, ठीक है, वॉल को क्लोज कर दिया, क्लोज कर दिया, इसका मतलब आपने ड्रेनेज अलाउ नहीं किया। डेविएट्रिक स्ट्रेस वाली स्टेज में आपने ड्रेनेज अलाउ नहीं किया, तो उसको क्या बोलेंगे, अनड्रेन्ड, अनड्रेन्ड बोलेंगे, ठीक है। तो यू नाम दे दिया आपने, यू लिख दिया यहाँ पे, तो हमारा ये दूसरे टेस्ट का नाम फाइनल हो गया भाई, सी you test, consolidated पर अनड्रेन्ड टेस्ट, ठीक है। तो C U test which is consolidated undrained test, तो ये दूसरा टेस्ट हमारा यहाँ पे नाम उसका हमें पता चल गया। इसके बाद बात करें, ये क्या हो गया ना, इसके बाद बात करें, फिर से आपने टेस्ट पे टेस्ट परफॉर्म किया, तीसरा राउंड मार रहे हो अब तुम, दो बार में तुम्हारा पेट नहीं भरा, तीसरा राउंड मार रहे हो, तुम बोल रहे हो भाई एक बार और टेस्ट करते हैं, पर इस बार आपने सिग्मा थ्री लगाया, पर सिग्मा थ्री लगाने से पहले आपने वॉल्व को क्लोज कर दिया, क्लोज कर दिया, तो तुम बोलोगे भाई क्लोज तो कर दिया, जैसे ही आपने वॉल्व क्लोज किया तो आपका पोर वाटर प्रेशर जनरेट होगा, पर वॉल्व क्लोज है तो पानी पूरा रिलीज नहीं होगा, तो पोर वाटर प्रेशर डिसिपेट नहीं होगा, तो U is not equal to zero रहेगा आपका, और कंसोलिडेशन यहाँ पे नहीं होगा। क्यों नहीं होगा भाई, पानी निकलने का सारा रास्ते बंद कर दिया आपने, पानी निकलने के आपने क्या कर दिए, सारे रास्ते यहाँ पे बंद कर दिए, तो ये क्या हो जाएगा, कंसोलिडेटेड नहीं होगा, ये अनकंसोलिडेटेड होगा भाई। तो आपने ये यू नाम दे दिया यहाँ पर, ठीक है, यू। क्या हो रहा है यार, ये सफाई से लिखा भी नहीं आ रहा है, यू नाम दे दिया, ठीक है, तीसरे टेस्ट में। ये यू क्यों दे दिया, अनकंसोलिडेटेड का यू है भाई, सिग्मा थ्री वाली स्टेज में। अब आप शियरिंग स्टेज या डेविएट्रिक स्ट्रेस वाली स्टेज में अब आप क्या करोगे, अब आप क्या करोगे, आपने सिग्मा थ्री वाली स्टेज में तो बंद रखा वॉल्व, अब जब आप सिग्मा डी लगा रहे थे तब भी आपने बंद ही रखा, तब भी आपने क्या रखा, बंद ही रखा। तो क्या होगा भाई, अब आपका पोर वाटर प्रेशर जनरेट तो होगा पर डिसिपेट होके जीरो नहीं हो पाएगा, जीरो नहीं होगा, ठीक है। यानी आपका ये वाला गेज है कुछ रीडिंग शो करेगा, क्योंकि पानी आप निकाल नहीं रहे हो, आपने बंद रखा, क्लोज रखा है वॉल, तो ड्रेनेज हो रहा है कि नहीं हो रहा, अनड्रेन्ड कंडीशन हो रही है, अनड्रेन्ड। तो आपने सेकंड स्टेज में भी यहाँ पे यू लिख दिया, ठीक है, यू। तो इसको क्या बोलते हैं, unconsolidated undrained test, U U test. तो ये तीन टेस्ट हमें पता चल गए भाई किस बेसिस पे ये नाम डिटरमाइन होते हैं हमारे, यू यू टेस्ट, ठीक है। अब मैं आपसे बोलूं कि चलो एक बार और, आखिरी बार, मतलब आपका बहुत मन कर रहा था आखिरी बार, आप फिर भी आपको अब आपका मास्टर बोल रहा है भाई बंद कर, हो गए हैं टेस्ट, पर आप बोल रहे हो नहीं नहीं सर एक और करेंगे। तो बोलते ठीक है तेरे मन की कर ले, पर मैं तुझे बताऊंगा इसके बाद कि क्या सीन बन रहा है, है ना, तो कर ले पहले टेस्ट, ठीक है। तो आप फिर से करने लगे, तो आपने क्या किया, आपने सिग्मा थ्री लगाया भाई, चारों तरफ से सिग्मा थ्री लगाया, ठीक है, कन्फाइनिंग प्रेशर लगाया कन्फाइनिंग स्टेज में। इस टाइम पे आपने क्या किया, आपने वॉल बंद कर दिया, ठीक है, आपने वॉल बंद कर दिया। तो भाई यू में कुछ रीडिंग आएगी आपकी, ठीक है, कुछ रीडिंग आएगी, U is not equal to zero, ठीक है। तो इस टाइम पे आपका क्या हो जाएगा, कंसोलिडेशन होगा क्या, नहीं ये तो नहीं, सॉरी सॉरी मिस्टेक हो गई, कंसोलिडेशन आप नहीं होने दे रहे हो, यानी आपने वॉल्व क्लोज रखा है, ठीक है। सिग्मा थ्री लगाया, पर सिग्मा थ्री लगाने से पहले आपने वॉल को क्लोज रखा है, my mistake है ना, मैं दूसरी टेस्ट बताने लगा, मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ जो कि आपको, ठीक है, है ना। तो अभी आपने क्या किया, वॉल्व क्लोज रखा, ठीक है, वॉल्व क्लोज रखा, वॉल्व को क्लोज रखा, और आपने क्या किया, सिग्मा थ्री लगा दिया, वॉल्व को क्लोज रखे रखे, तो आपका कंसोलिडेशन हुआ क्या, नहीं हुआ। तो आप क्या बोलोगे, अनकंसोलिडेटेड, तो आपने नाम लिख दिया भाई यहाँ पे यू। चौथी बार आप परफॉर्म कर रहे हो, ठीक है, अनकंसोलिडेटेड आपने यू तो लिख दिया। अब आप जब डेविएट्रिक स्ट्रेस लगा रहे हो उस टाइम पे आपने क्या किया, वॉल को क्लोज कर दिया, ठीक है, या आप जिद पे कर रहे थे टेस्ट नहीं और करेंगे एक बार और, ठीक है। तो उस टाइम पे आपने क्या किया, जब आप मतलब आपने जब सिग्मा थ्री लगाया तब आपने वॉल को क्या किया, क्लोज रखा, पर जब आप सिग्मा डी लगा रहे थे तब आपने वॉल को ओपन कर दिया भाई, ठीक है। अब आपने वॉल को ओपन कर दिया तो अब क्या होगा आपका सिग्मा मतलब शेयरिंग स्टेज में आपका ड्रेनेज अलाउ हो जाएगा, तो इसको क्या बोल दोगे, ड्रेन्ड टेस्ट, यहाँ पे आपने लिख दिया डी। तो आपने यूडी टेस्ट परफॉर्म कर दिया, कौन सा टेस्ट कर दिया, यूडी टेस्ट। अब आप अपने टीचर के पास गए, बताओ भैया, उनने बोला कि मैं तो मना कर रहा था पर तूने तो कर दिया। बोला ठीक है ना सर, ये देखो यूडी टेस्ट हो गया। तो टीचर आपको समझा रहा है, मासा आपको समझा रहा है भाई कि जब ड्रेनेज अलाउ हो गया है तो ये अनकंसोलिडेटेड कैसे रहा, जब ड्रेनेज अलाउ हुआ तो कंसोलिडेशन भी तो हुआ होगा ना, तो यूडी टेस्ट जैसा कुछ होता ही नहीं है, ठीक है। यूडी टेस्ट जैसा नहीं होता, ये सीडी को ही रिप्रेजेंट कर देता है आपका, घुमा फिरा के सीडी हो जाता है। क्योंकि पहले स्टेज में आपने कंसोलिडेशन अलाउ नहीं किया तो अनकंसोलिडेशन हो गया, लेकिन दूसरे टेस्ट में आपने कंसोलिडेशन अलाउ कर दिया, मतलब ड्रेनेज अलाउ कर दिया तो ड्रेन टेस्ट हो गया, ड्रेनेज अलाउ कर दिया तो यूडी टेस्ट हो गया। पर जब आपका ड्रेनेज अलाउ हो गया, है ना, यूडी टेस्ट आपने, जब आपका ड्रेनेज अलाउ हो गया तो यह अनकंसोलिडेटेड कैसे रहा, यहाँ पे भी तो कंसोलिडेशन हो ही जाएगा ना। तो ये अनकंसोलिडेटेड ड्रेन टेस्ट एक्चुअल में होता ही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें नाम कैसे रखते हैं हम समझ में आ गया दोस्तों। एक बार मैंने थोड़ा सा बीच में ब्लंडर कर दिया था तो मैंने बोल दिया उसमें, है ना, कि वो गड़बड़ हो गई। यही लास्ट वाले में मैं, जबकि ये यू है, है ना, अनकंसोलिडेटेड, ठीक है। तो मैं आपको ड्रेनेज बताने लगा था वहाँ पे। सो I hope आप लोग की बात पूरी समझ में आई होगी। तो ये चौथा टेस्ट होता नहीं है भाई, एक एक चीज़ बहुत क्लियरली मैंने आप लोगों को एक्सप्लेन की है, ठीक है, है ना। फिर भी आपको कोई डाउट हो तो कमेंट में कमेंट कर सकते हो आप। तो हमारे C D test, C U test, U U test होते हैं। एक बार शॉर्ट रिकैप ले लेते हैं। जब आप, जब आप फर्स्ट स्टेज में सिग्मा थ्री वाली स्टेज में, है ना, ड्रेनेज अलाउ करते हो तो कंसोलिडेशन हो जाता है, ठीक है। सिग्मा थ्री वाली स्टेज में ड्रेनेज अलाउ करते हो तो कंसोलिडेशन हो जाता है। सिग्मा डी वाली स्टेज में भी आप ड्रेनेज अलाउ करते हो, यानी वॉल को ओपन ही रखते हो, तो आपका, आपका ड्रेनेज हो जाता है, ठीक है। तो पहली स्टेज में हम लोग कंसोलिडेशन हुआ कि नहीं हुआ वो बोलते हैं, दूसरी स्टेज में हम लोग ड्रेनेज हुआ कि नहीं हुआ वो बोलते हैं। तो पहली स्टेज में जब आपका ड्रेनेज अलाउ था तो कंसोलिडेशन हो गया, दूसरी स्टेज में आपका ड्रेनेज अलाउ था तो ड्रेन टेस्ट हो गया, तो सी डी टेस्ट हो गया पहला, ठीक। अब उसके बाद आपने सिग्मा थ्री वाली स्टेज में, सिग्मा थ्री वाली स्टेज में आप अगर, आप अगर वॉल को ओपन रखते हो तो कंसोलिडेशन हो जाता है, पर सेकंड वाली स्टेज में आप लोग वॉल को क्लोज कर देते हो तो अनड्रेन्ड रहता है, ठीक है, तो ड्रेनेज नहीं होता। तो कौन सा टेस्ट हो जाता है, ये सी यू टेस्ट हो जाता है। तो ये आपका सी यू टेस्ट हो गया, ठीक है। उसके बाद आप पहला हो गया, दूसरा हो गया। उसके बाद आप पहली स्टेज में सिग्मा थ्री वाली स्टेज में भी कंसोलिडेशन नहीं होने देते हो, यानी वॉल को क्लोज रख देते हो, क्लोज कर देते हो वॉल को, तो आपका क्या हो जाता है, अनकंसोलिडेटेड। और सिग्मा डी लगाते हो उस टाइम पे भी वॉल को क्लोज ही रखते हो तो क्या हो जाता है, अनड्रेन्ड, तो यू यू टेस्ट हो जाता है, ठीक है। उसके बाद आप लास्ट वाले स्टेज में क्या करते हो, आप पहले में फर्स्ट में मतलब वॉल को क्या करते हो, क्लोज कर देते हो, क्लोज कर देते हो, तो क्या हो गया आपका अनकंसोलिडेटेड हो गया, क्योंकि कंसोलिडेशन नहीं होने दिया। दूसरी स्टेज में आप वॉल को ओपन कर देते हो, वॉल को ओपन कर देते हो तो आपने क्या कर दिया, ड्रेनेज होने दिया। जब आपने ड्रेनेज होने दिया तो अनकंसोलिडेटेड होने का क्या सिग्निफिकेंस निकला, तो ये क्या हो गया, ये फाइनली कंसोलिडेशन तो हो ही जाएगा। तो इसलिए यूडी टेस्ट का कोई सिग्निफिकेंस नहीं है भाई, यूडी टेस्ट जैसा कुछ होता नहीं है। तो ये शॉर्ट में मैंने आप लोगों को समझा दिया है ना, शॉर्ट में भी समझ में आया होगा, डिटेल में भी समझ में आया होगा। तो दिस इज़ द इंट्रोडक्शन भाई, ये triaxial टेस्ट का क्या है, ये इंट्रोडक्शन है। एक एक टेस्ट को हम लोग डिटेल में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। एक एक टेस्ट का आपको पता होना चाहिए क्या सीन है। देखो मैं बता रहा हूँ आप लोग को, ये देखो कितना सिग्मा वन सिग्मा थ्री कैसा ग्राफ बनेगा, क्या मिलेगा, कौन सी सॉइल के लिए क्या फाइव मिलेगा नहीं मिलेगा, सी मिलेगा नहीं मिलेगा, उसके बेस पे न्यूमेरिकल के सारे फंडे है ना हमारे बनते हैं, ठीक है। तो आई होप आप लोग के बात समझ में आई होगी। अगर समझ में आया भाई, इतना समझ में आया ना तो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब कर लो। नोट्स चाहिए तो नीचे कमेंट करो, कमेंट्स में नोट्स आप मांग सकते हो, यही सेम पीडीएफ आपको मिल जाएगा भाई, है ना। थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों।